श्री राम की प्राइट प्रुदिस्टा में पहुँचना मौलानों को पड़ा भारी कठर पंतियों ने इमाम उमर एहमद इल्यासी पर फद्वा किया जारी इमाम बोले मेरे रास्टर प्रेम से दुएश है तो पाकिस्तान चले जाए इमाम को मिली जान से माणने की धमकी इमाम बोले इट का जवाब पत्थर से मिलेगा दरसल राम मंदिर प्राइट प्रुदिस्टा के बाद जोर सोर से दर्शन का दौर चल रहा है जिस पर भयानक राजनीती भी अपने चरम पर है आपको बता दें के राम लला के प्राइट प्रुदिस्टा समारों में शामिल होने के बाद और इंडिया इमाम संगठन के मुखे इमाम डॉक्टर इमाम उमर हैमत इल्यासी भी बहाँ पहुंचे थे जिसके बाद उन पर फत्वा जारी कर दिया है वहीं उनका कहना है कि उन्हें लगातार जन से मारने की धंकिया भी मिल रही है इल्यासी ने कहा है कि मुखे इमाम के रूप में मुझे श्री राम जन्म भूमी तीर्ट शेत्र से निमंतरन मिला है मैंने दो दिनों तक विचार किया और फिर देश के लिए सत्भाव के लिए अयोध्या जानी का फैसला किया फत्वा कल जारी किया गया था लेकिन मुझे 22 जन्वरी की शाम से ही धमकी भरे कॉल आ रहे है वहीं इसे लेकर विश्व हिंदू परिशद ने विरोध जताया है उन्होंने इसकी निंदा करते हुए इसे दुर्भाग्य पूर बता दिया है विएच्पी के रास्ट्री प्रवक्ता विनोध बंसल ने कहा कि प्रांट प्रतिस्टा कारिक्रम में शामिल होना कुछ जिहादी कटरपंती मुफ्तियों को अच्छा नहीं लगा जिसकी वज़ा से मुफ्तियों के ग्रुप द्वारा फत्वा जारी किया गया है और आगे क्या बोले इमाम उमर एहमद इल्यासी आईए सुनते हैं और क्या वक्या है देखिए मैं राम जनम भूमी ट्रेस्ट के दौरा मुझे निमंतरण मिला ऐसे चीफ इमाम होने के नाते मुझे जाना के लिए मैं दो दिन तक इस पर बहुत विचार करता रहा कि मुझे क्या करना चाहिए क्योंकि मेरे लिए मेरे जिन्दीगी का ये सबसे बड़ा फैसला था मैंने फिर फैसला ये लिया कि मुझे जाना है आपसे सुहर्थ के लिए अपने देश के लिए रास्ठित में ये मैंने फैसला लेते हुए मैं आयद्या चला गया वहां जाके तमाम आईद्यावासियों ने मेरा स्वागत किया सादू संतों ने महबत का इजहार किया इस्तक्बाल किया वहां से मैंने अपना एक पेगाम जो की पेगाम इमहबत मैंने वहां से दिया वो पेगाम महबब जो था मैंने उसमें कहा कि हमारी सब की जातियां जरूर अलग हो सकती है हमारे पंथ जरूर अलग हो सकते हैं हमारे अबादत करने की तरीके पूजा पद्दती अलग हो सकती है हमारी सब के धर्म जरूर अलग हो सकते हैं लिगर हमारा जो सबसे बड़ा धर्म है इनसान और इनसानियत का है और हम भारत में रहते हैं हम सब भारती हैं आओ हम सब मिलकर भारत को मजबूत करें भारतियता को मजबूत करें रास्ट्रसर वो परी है ये पेगाम महबच जैसे ही दिया देश के तमाम सारे चैनलों पर तमाम सोशल मीडिया पर ये मेरा वाइरल हो गया वाइरलों के बाद उनको सब को ये मालूम हो गया कि इमाम साथ चीफ इमाम साथ वहां पहुँच गए और उन्हें ये फत्वा जारी कल किया है वैसे तो मुझे 22 जन्वरी की शाम से ही तमाम मेरे नंबर्स पर अलग अलग जगाओं से मुझे धंके आने लगी मेरे खिलाफ नफरत अंगेज माहूल बनाने लगे मेरे खिलाफ उन्होंने जो अब्द शब्द जो कहने के होते हैं वो कहे तमाम मुझे अलग अलग जगाओं को मुझे मेरे परिवार को तमाम बहुत सारा बुरा भला कहा जाने लगा इसी बीच में कुछ फोन्स कॉल आ है जिनको मैंने रिकॉर्ड कर लिया है उनके नंबर्स जिन्होंने मुझे चांसे मारने के लिए मुझे बहुत ज़ादा तकलिफ देने के लिए जो इस तरह के फोन आए वो भी फोन आए माफी के भी फोन आए तो लास्ट में कल रात कोई एक फत्वा जारी हुआ है जिनका नाम है मुफ्ती साबिर हुसेनी कास्मी जो शक्स एक इंस्टिट्यूट चलाते हैं मुफ्तियों का जिनका मुफ्ती क्लासिस के नाम से उनका चलता है मैं उनको जानता नहीं हूँ मेरी उनसे कोई जानकारी नहीं है लेकिन ये सोचल मीडिया के माध्यम से वो तमाम देश भर के इमामों के माध्यम से मेरे पास अलग अलग जगाँ से फत्वा आना शुरू हो गया था चुकि उन्होंने ये इसमें मेरा एक नंबर है मेरा मुबाइल का नंबर उन्होंने इसमें ये मेंशन कर दिया है अपने फत्वे के अंदर जिसमें उन्होंने साफ तोर पे मेरा नमबर जाहिर करके तमाम पूरे देश के लोगों को मेरा नमबर दे दिया इमामों को दे दिया ये फत्वा जारी कर दिया उनसे इन्होंने कहा है कि ये माफी मांग ले मेरा बाइकार्ट कर रहा और मुझसे उन्होंने कहा है कि आप जो है क्यों गए हैं आप चीफ इमाम हैं आपको जाने का अधिकार ही नहीं हैं आप इसलिए आप पर कुफर का फत्वा जारी होता है दूसरा बिंदू उन्होंने ये दिया है कि आपने इंसानियत को धर्म से उपर कर दिया है ये आपका गुना है इसलिए आप पर फत्वा जारी हो लिहाज से आप खारिज हो गए लिहाज़ अब आप पर कुफर का फत्वा जारी कर दिया गया है और तमाम अलग अलग जो उसकी सजा हैं इसमें मुकरर कर दी गई हैं लेकिन मैं उनसे यह बात कहना चाहता हूँ पहली बात तो यह इस्लामिक देश नहीं है यह भारत है यह सनातन भारत है इस भारत में हमेशा से सर धरन संभाव की बात है यहां एकता खंटा की बात है अनेकता में एकता की बात है अगर उनको मेरे इस पेगाम महबत से तकलीफ है मेरा विरोध कर रहे हैं तो उनको मुझे लगता है कि अगर मैं राष्ट के साथ देश के साथ अगर प्रेम कर रहा हूँ मेरा ये दोश है कि मैं अपने देश से प्रेम करता हूँ मेरा इसली विरोध कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि शायद उनको पाकिस्तान चला जाना चाहिए अब वो लोग जो मुझे से महबत करते हैं जो देश से महबत करते हैं वो मेरे समर्थन करेंगे जो मेरे से नफरत कर रहे हैं मेरे जाने पर मुझे लगता है कि शयद उनको भी पाकिस्तान जाना चाहिए यहां पर महबत का पैगाम हमने दिया है हमने कुई गुना नहीं किया है राष्ट-मंदिर था हम वहां रास्ट-मंदिर पे गए थे और हमने अपना जो पैगाम दिया हम उस पैगाम पर अठल हैं हम माफ़ी मांगने वाले नहीं हैं और नहीं मैं माफ़ी मांगूंगा नहीं मैं किस तरह का इस्तिफ़ा दूँगा और जिस तरह से वो जो चाहें कर ले अभी उन्होंने एक स्टेट्मेंट जारी किया है उन्होंने का है कि हम माफ़ करने वाले नहीं है तो मैं भी बता दूँ कि मैं आपसे माफी मांगने वाला ही नहीं हूँ चुकि मैंने कोई काम ऐसा नहीं किया जिससे कि कोई किसी को तकलीफ पहुँचे मेरा का मकसद है अपना देश है देश हमें देता है सब कुछ हम भी तो कुछ देना सीखे ये भाव सब के अंदर आना चाहिए रास्टे सर्वोपरी है